Hello everyone, this is Pawan Sharma. बात करेंगे market analysis for 29th of July. आज की जो मार्केट की एक्सपायरी अमेजिंग, जिसको आप कह सकते हैं बम्पर एक्सपायरी, जो कॉल साइड पे था उनको कोई डाउट नहीं, एक बहुत अच्छा प्रॉफिट हुआ होगा। हमारा जो है, हम जो ऑप्शन सेलर रहे, हमने एक आउटलुक लेके चले थे। आउटलुक में ये था कि मैक्सिमम जो है सिक्सटीन सिक्स हंड्रेड और सिक्सटीन सेवन हंड्रेड तक मार्केट जो है एक्सपायर हो जाना चाहिए। कल तक भी हम बिल्कुल सही थे, उससे पहले एक दिन पहले तो हम कंफर्म थे कि यही था, लेकिन एक इवेंट ने सारा गेम चेंज कर दिया और आज देखिए 929 पे जाके क्लोज हुआ, 950 का हाई है, तो ये दोनों लेवल तो बहुत नीचे रह गए। इस टाइम आपको सिर्फ एक चीज बचाता है, वो आपका रिस्क मैनेजमेंट। अगर मैंने इस बात का ध्यान नहीं रखा होता तो याद रखिएगा आज मेरा कैपिटल 60-70% गायब हो चुका होता, क्योंकि हमने पोजीशन बहुत बड़ी बड़ी ले रखी थी, हजार दो हजार के सेल कर रखे थे लॉट। उसके बेसिस पे अगर हम जो है माइनर लॉस में, मतलब माइनर लॉस का मतलब ये कहेंगे कि 3 या 4% के लॉस में निकले हैं तो बहुत बड़ी बात है। ये एक राइट वर्ड है जो आज ही आपको सीखना है। हमेशा अपने आप को याद दिलाइएगा कि बुरे टाइम में सिर्फ इस वर्ड ने आपको बचाया था, इसीलिए अगले 5 साल बाद आप जो है ट्रेड करते नजर आएंगे। कभी भी रिवेंज ट्रेडिंग मत कीजिए। लॉस हो रहा है तो लॉस को रिकवर करने की कोशिश ना करें। हमने नहीं किया, हमने सिर्फ ये देखा कि हमारा रिस्क मैनेजमेंट थोड़ा टाइट है, हमने थोड़ा सा और टाइट कर दिया था। उसके अलावा हमने लास्ट में क्या किया था, लास्ट में जो है 16,800 का पुट सेल कर दिया था हैवीली। उससे क्या होगा, हमारा सारा का सारा लॉस एक बार में कवर हो गया। तो ये जो रिस्क मैनेजमेंट होता है ये आपको अपना प्रॉपर जो है ध्यान रख के करना पड़ेगा। जो हमने 16,700 के कॉल सेल किए थे, 16,600 के कॉल किए थे, ओपनिंग में उड़ाए, उसके बाद में वहीं पे पुट सेल करना शुरू कर दिया था। रीजन बीइंग अगर जो है वो हमारे फेवर में यहां भी आता तो भी हमें बहुत अच्छा प्रॉफिट होता। उसको देखते हुए हमने रिस्क मैनेजमेंट का ध्यान रखा और अपनी पोजीशन लिया। लेकिन अगर मैं सब कुछ जो है या तो होल्ड करके बैठता या फिर जो मेरा लॉस हो रहा है उसको रिकवर करने के लिए पुश करता, तो हमारा जो एक पूरा पूरा जो एक स्ट्रेटजी होता है, एक सेटअप होता है, वो सब उड़ जाता और हमें थोड़ा सा लॉस ही देखने को मिलता, नथिंग एल्स। इसीलिए कभी भी याद रखिएगा 365 डेज हैं, अगर आप उसको जो है 300 ट्रेडिंग डेज भी बोलते हैं, कभी भी 100% आपको जो है वो प्रॉफिट नहीं मिलेगा। दूसरी बात, हमारे पास 52 वीक्स होते हैं, मैं आपसे पहले भी कहता आया हूं, अगर हम हर वीक का एक स्ट्रेटजी बनाएंगे ना तो भी याद रखिएगा बीच में आपको लॉसेस लेने पड़ेंगे जिनका कोई इलाज नहीं होता, बिकॉज आप एक दिन तक बिल्कुल एक दिन पहले तक बिल्कुल सही मार्केट को एनालाइज करके बैठे होते हैं, मार्केट अचानक ऐसा झटका दे देता है, तो हमें सिर्फ और सिर्फ उसका ध्यान रखना है कि ये वाले भी यहीं पे जाके फिट होंगे। और दो एक दो ट्रेड से कभी आप जो है बर्बाद नहीं होने चाहिए और कभी भी आप बुरे ट्रेडर साबित नहीं होते। ये एवरेज बनता है, कंपनी पूरे साल जाके अपना रिजल्ट डिक्लेयर करती है, तो यहां हम भी आपको ऐसे ही करना पड़ेगा। इसीलिए आप जो है आपको ध्यान रखना है कि सिर्फ रिस्क मैनेजमेंट को ध्यान रखिए, बेस्ट ट्रेड्स आपको जो है मिलते रहेंगे तो प्रॉफिट भी आएगा, लेकिन इसका ध्यान रखेंगे तो पैसा चला जाएगा, तो प्रॉफिट कहां से आएगा जब पैसा ही नहीं बचेगा। कल का लेवल अगर आप देखेंगे, कल के लेवल पे हम जो है सिक्सटीन नाइन फिफ्टी के ऊपर बाय करेंगे और हमारा टारगेट होना चाहिए टू हंड्रेड डीएमए। ये प्लेस किया गया है सेवनटीन फिफ्टी के अराउंड, और अगर ये चला जाता है तो सेवनटीन वन हंड्रेड का टारगेट भी आपको आराम से देखने को मिलेगा। जिस स्पीड से मार्केट चल रहा है ऐसा लग रहा है कि ये अपने 200 डीएमए को जरूर एक बार टच करेगा। इनफैक्ट मॉर्निंग में क्या हुआ, हमारा जो डाउ जोन्स का फ्यूचर था वो भी नेगेटिव दिख रहा था, लेकिन निफ्टी तो भागता चला गया। आईटी स्टॉक्स में चेरी पिक हुआ दबा के, और फाइनेंशियल स्टॉक्स में जो है काफी इन्वेस्टमेंट हुई है, स्पेसिफिकली इन बजाज ट्विंस का उसका रिजल्ट आया था। दोनों सेक्टर ने मिलके पूरी मार्केट को लिफ्ट कर दिया बिकॉज दोनों सेक्टर हैवी हैं। और अभी भी मैं आपको कह रहा हूं कि चेरी पिक हुआ है तो हम थोड़ा थोड़ा करके चेरी पिक हम भी करेंगे। अभी आप ये मत सोचिएगा कि एक साथ में पूरा इन्वेस्टमेंट कर दें, कोई भी एक बात में पूरा इन्वेस्टमेंट नहीं करता, थोड़ा थोड़ा करके जो है उसको चेरी पिक करते रहेंगे, अच्छे ट्रेड्स निकालते रहेंगे। अगर आपको आईटी में जाना है तो केपीआईटी उठा लीजिए, केपीआईटी बहुत अच्छा स्टॉक है, इस प्राइस पे विप्रो है, इस प्राइस, लेकिन विप्रो ने अभी जो रिजल्ट दिया है उसके अकॉर्डिंगली मैं उसको रिकमेंड नहीं करूंगा। केपीआईटी फिर भी ठीक है, आप केपीआईटी पिक कर सकते हैं। अब यहां पे ये टारगेट हमारा रहेगा यहां पे, और इसको ब्रेक किया तो एक पुश में तो आराम से 50 पॉइंट जो है कवर कर लेगा निफ्टी। तो ये रहेगा हमारा बाई साइड में। नीचे की तरफ अगर हम देखेंगे तो नीचे की तरफ हमारे पास 16870 को काफी अच्छा सपोर्ट बना के चला था निफ्टी आज पूरा दिन। ये लेवल को ब्रेक करना हमारे लिए जो है एक अच्छा सेल इनिशिएट करेगा। कल ना तो हम बाय ऑन डिप करेंगे, ना ही हम सेल ऑन राइज करेंगे, बिकॉज मार्केट जो इस कंडीशन पे खड़ा है ना, हो सकता है भागता चला जाए, हो सकता है प्रॉफिट बुकिंग के लिए आए। हालांकि मैं काम करूंगा अराउंड सिक्स ओ क्लॉक डेटा अपडेट होता है एनएसई का, तो चेक करके आपको टेलीग्राम चैनल बता दूंगा कि आज कैसी पोजीशन हमारे डेवलप हुई है, accordingly we can move on to that also. तो ये हम वो आपको टेलीग्राम पे दूंगा, अगर आपको टेलीग्राम ने ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर सकते हैं, इसी वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन लिंक में मिल जाएगा।
और ये हमारा रहेगा सेल के लिए निफ्टी के अंदर। बात करें अगर बैंक निफ्टी में, आज का ऑलमोस्ट अगर हम देखें IT और बैंक निफ्टी ने ही सारा जो है पूरा पूरा निफ्टी को भी लिफ्ट कराया, पूरी मार्केट को लिफ्ट कराया। कुछ स्टॉक्स में ही आपको हैवी बाइंग देखने को मिली है, बाकी में नहीं, इसीलिए हम इसके ऊपर ज्यादा फोकस करेंगे। इसको रेसिस्टेंस मिलेगा 37,500 के ऊपर, ये रेसिस्टेंस है, ये ब्रेक हो जाता है तो एक बड़ी मूवमेंट है, और यहीं पर रेसिस्टेंस मिला तो एक छोटी सी प्रॉफिट बुकिंग भी आपके लिए मिलेगी जो वापस से आपको 300-400 पॉइंट का फॉल दिखा सकती है। नीचे की तरफ 37,350 रहेगा या 300 कर लीजिएगा, 350 बहुत क्लोज हो जाएगा। इस लेवल को ब्रेक करने के बाद में यहां पे आप सिर्फ buy on sorry sell on rise करेंगे, वो भी जब जब 37,500 के ऊपर ब्रेक करे, नीचे जाए और उसको रेसिस्टेंस की तरह यूज करके तब गिरेगा, ऊपर जाने के बाद में डिप करे तब। अगर ये यहां तक पहुंचे ना, नीचे गिरे, तब 37,300 को ब्रेक करने के बाद डिप किएगा। और जो है बाय ऑन डिप का थोड़ा सा अवॉइड कीजिएगा, अभी वो स्टेज नहीं है। सिर्फ लेवल को ब्रेक करने के बाद आप बाय करेंगे, बिकॉज बाय ऑन डिप में क्या है, प्रॉफिट बुकिंग का प्रॉब्लम आ जाएगा और राइज करे तो राइज ही करेगा, फिर हमें बाय ऑन डिप के करने की कोई जरूरत भी नहीं पड़ेगी। इसीलिए इसी लेवल के ऊपर बाय कीजिएगा और इस लेवल के नीचे सेल कीजिएगा बैंक निफ्टी को। Stock Selection में पहला पिक रहेगा दीपक नाइट्रेट। दीपक नाइट्रेट में देखिएगा पहला अटेम्प्ट ये नीचे गिरा, पहला अटेम्प्ट यहां हुआ, फिर सेकंड, फिर थर्ड, फिर फोर्थ, और आज उसने उन सब लेवल को ब्रेक करके एक सेकंड अटेम्प्ट जिसको आपने यहां देखेंगे उसके ऊपर जाके जो है क्लोज किया है। 1915 के ऊपर हम इसको बाय करेंगे, जो आज का हाई है। 1910, 1915 के ऊपर चला जाता है दीपक नाइट्रेट, तो समझ जाइएगा एक अच्छी मूवमेंट आपको ऊपर की तरफ मिलेगी, because ये सारे के सारे जो है Breakout पैटर्न को इंडिकेट करते हैं। इसके ऊपर जाने के बाद होल्ड करे तो बाय कीजिएगा, नीचे गिरता है तो 1890 के नीचे जाने के बाद में आपका जो है एक अच्छा सेल बनेगा। बिकॉज क्या होता है कि जो 19 हमारा राउंड नंबर है वो ब्रेक होने के बाद देखिए कहां से उसने राइज किया, 1850 से। हो सकता है वापस से सपोर्ट लेने के लिए वो 1815 तक आए, तो इसके नीचे सेल और यहां पे हम बाय करेंगे। Then the second one we have is chart आ जाने दीजिए। कभी कभी क्या होता है, हमने जो है आउटलुक तो पॉजिटिव लेके चलते हैं, लेकिन मार्केट में प्रॉफिट बुकिंग आ जाती है तो प्रॉब्लम आ जाती है। यहां पे देखिएगा ये भी सेम सिचुएशन है, वहां पे आप थोड़ा सा नीचे की तरफ देख रहे थे, यहां पे देखिए फर्स्ट अटेम्प्ट नीचे आया, ये ब्रेक हुआ, फिर इसके बाद यहां अटेम्प्ट हुआ, फिर सेकंड अटेम्प्ट हुआ, third and fourth, almost same pattern बन रहा है। और ये लाइन जो है हमारी जो है 1200 का Breakout रहेगा, नीचे की तरफ 1180 रहेगा। अगर Breakout आता है तो 1200 के ऊपर आएगा, उसके ऊपर जाने के बाद में होल्ड करे, अच्छा बाय मिलेगा। वहीं पे फ्लैट ओपनिंग हो, नीचे डिप करे, डबल वन एट जीरो को ब्रेक कर देता है तो वहां से आपको एक अच्छा सेल भी मिलेगा। इसको सेकेंडरी रखिएगा, इसको आप जो है प्राइमरी सेगमेंट पर रखिएगा कि बाय की तरफ ज्यादा है बिकॉज ये Breakout पैटर्न है। पहले वाले में भी बाय को ज्यादा फोकस रखिएगा, सेल को कम। थर्ड स्टॉक हमारा रहेगा that will be LIC housing finance. हमने कई बार लिया है, यहां भी लिया था हमने। उसके बाद देखिए रेंज बाउंड अचानक एक दिन भागा, उसके बाद आज फिर से उस रेंज को पकड़ लिया उसने। 385 के ऊपर ये अच्छा बाय बनता है। इसमें मैं सेल रिकमेंड वैसे भी नहीं कर रहा हूं बाय डेटा ऑल्सो, मैं सिर्फ बाय रिकमेंड कर रहा हूं। 385 को ब्रेक करता है एलआईसी हाउसिंग फाइनेंस तो एक अच्छा मूव मिलेगा जिसमें हमारा टारगेट आराम से ये अचीव करेगा 400 का। तो 395 से लेके 400 के टारगेट आपको मिलेंगे। मतलब हो सकता है 392, 93 तक एग्जॉशन आ जाए, लेकिन मूवमेंट अगर ऐसी रही तो ये लेवल आपको, ये लेवल आपको आराम से देखने को मिलेगा। 400 ना सही 395 जरूर मिल जाएगा। तो ये रहेगा एलआईसी में। अगला स्टॉक हमारे लिए रहेगा दैट विल बी विप्रो। आज चेरी पिक हुआ है ना, लेकिन इंट्राडे में तो सबको समझ में तो ना आएगा ये बात कि विप्रो में बाय नहीं करना है लॉन्ग टर्म के लिए, तो क्यों ना इसको हम जो है इंट्राडे के लिए यूज कर लें। केपीआईटी को लॉन्ग टर्म के लिए आप बाय कर सकते हैं। यहां पे देखिएगा ये ऐसे बनेगा, ये लेवल जो है ये लेवल निकल के आ रहा है समवेयर क्लोज टू 418, 418, 41, 420, सॉरी 420, 420। तो यहां पे हमारा एक बाय बनेगा। तो इन लेवल को ब्रेक होने के बाद में आप इसको बाय कर सकते हैं। आईटी में अभी मैं रिकमेंड नहीं करूंगा कोई भी सेल, बिकॉज आईटी में चेरी पिक हो रहा है तो बार बार क्या हो रहा है, बाय चलता रहा है, बाय चलता रहेगा। तो ऐसी कंडीशन में कभी कभी बाय आता है तो आपको नुकसान हो जाएगा, बिकॉज इस टाइम जो हैवी बाइंग हो रही है वो इसी सेगमेंट में हो रही है, सेक्टर में हो रही है। So no selling, only buy above these two levels. या तो आपको यहां मिल जाएगा सपोर्ट, नहीं मिलेगा तो 420 के अराउंड सपोर्ट मिलेगा, वहां से आप बाय कर सकते हैं। Then we had AU small finance bank. Bank को तो भूल ही गए हम। बैंक को हम जो है मैंने एसबीआई भी चेक किया था, एक्सिस बैंक भी देखा था, आईसीआईसीआई बैंक भी देखा था। अगर हम सब में देखें इसके अंदर ज्यादा अपॉर्चुनिटी नजर आ रही है, बिकॉज ये कंसोलिडेट कर रहा है, वो ऑलरेडी Breakout कर चुके हैं, निकल चुके हैं। उनके ऊपर जिनके हाई के ऊपर मूवमेंट आती है तो आप डेफिनेटली ले सकते हैं। यहां पे हमारी फ्रेश मूवमेंट बनेगी और वो बनेगी 595 के ऊपर। 600, 606, 608 का आराम से आपको टारगेट मिलेगा। याद रखिएगा एक फ्रेश बाइंग हुआ है। कभी-कभी फ्रेश बाइंग के बाद ठंडे पड़ जाते हैं, तो जिन्होंने इंट्राडे सॉरी बीटीएसटी किया होगा या स्विंग ट्रेड लिया होगा वो लोग अगले दिन अपना प्रॉफिट बुक निकाल लेते हैं, तो थोड़ा सा स्टॉक नीचे आता है, वीक नहीं होता, थोड़ा सा नीचे आता है। उस कंडीशन में अगर नीचे आए तो आप जो है 588 के नीचे इसको सेल भी कर सकते हैं इन इंट्राडे।